हेलो दोस्तों, ये हमारा सेकंड पार्ट है सीडीपी का, चाइल्ड डेवलपमेंट का। तो आइए स्टार्ट करते हैं किशोरावस्था से। उसमें किशोरावस्था भी ख़त्म किया था, यहीं से स्टार्ट करते हैं। ये टैप, ये वाला टॉपिक पूरा नहीं हो पाया था, इसलिए यहीं से स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। किशोरावस्था, किशोरावस्था 12 से 18 वर्ष की आयु होती है। कुछ मनोवैज्ञानिक किशोरावस्था को तीन भागों में बांट देते हैं। जैसे पहली होती है हमारी प्राक किशोरावस्था, ये 11 या 12 वर्ष से लेकर 13 या 14 वर्ष तक रहती है। दूसरी होती है हमारी प्रारंभिक किशोरावस्था, ये 13 या 14 वर्ष से लेकर 17 वर्ष तक रहती है। और लास्ट में हमारी उत्तर किशोरावस्था, ये 17 से 18 वर्ष के लिए होती है। किशोरावस्था में बालक के संवेगों में बहुत उथल-पुथल पाया जाता है, इसलिए मनोवैज्ञानिक इस अवस्था को समस्यात्मक अवस्था भी कहते हैं। कैसी अवस्था कहते हैं? समस्यात्मक अवस्था भी कहते हैं। इस अवस्था को संधिकाल की अवस्था भी कहते हैं। कैसी अवस्था कहते हैं? संधिकाल की अवस्था भी कहते हैं। स्टेनहॉल के अनुसार किशोरावस्था बड़े बल, संघर्ष और तूफान की अवस्था होती है। स्टेनहॉल कहते हैं किशोरावस्था बड़े बल और संघर्ष और तूफान की अवस्था होती है। किशोरावस्था की कुछ विशेषताएं, आइए चलो देखते हैं उनको भी। क्या क्या विशेषताएं किशोरावस्था की। पहली हमारी शारीरिक विकास। किशोरावस्था में शारीरिक विकास होता है, मानसिक विकास भी होता है, स्थिर तथा समायोजन का अभाव होता है, व्यवहार में भिन्नताएं पाई जाती हैं, रुचियों में परिवर्तन तथा स्थायित्व आता है, समूह में महत्व, स्वतंत्रता तथा विद्रोह की भावना होती है, समाज सेवा की भावना उत्पन्न होती है, ईश्वर तथा धर्म में विश्वास होता है। इसी क्रम में आगे है, इसी क्रम में आगे है समाज सेवा की भावना हो गया, ईश्वर में धर्म और विश्वास हो गया, स्वाभिमान की भावना आती है, वीर नायक की भावना होती है। जैसे जो भी <clears throat> जो भी हीरो या हीरोइन होते हैं या जो भी स्वतंत्रता सेनानी होते हैं उनको अपना आइडल मानते हैं। अपराध प्रवृत्ति का विकास होता है, यानी कि इसी अवस्था में बालक अपराधी भी बन जाता है। काम शक्ति की परिपक्वता, यानी कि काम शक्ति की भी परिपक्वता इसी अवस्था में आती है।
आगे हम देखते हैं व्यक्तिगत भिन्नताएं। हमारा न्यू टॉपिक स्टार्ट हो रहा है इसमें, व्यक्तिगत भिन्नताएं। संपूर्ण संसार में कोई भी दो व्यक्ति एक समान नहीं हो सकते हैं। उनमें रूप, रंग, आकार, बुद्धि तथा व्यक्ति व्यक्तित्व आदि में भिन्नताएं अवश्य पाई जाती हैं। व्यक्तिगत भिन्नताएं का संप्रत्यय गाल्टन ने अपनी पुस्तक हेरिडेटरी जीनियस में दिया है। तो गाल्टन की पुस्तक है हेरिडेटरी जीनियस, उसमें गाल्टन ने व्यक्तित्व भिन्नता का अपना परिचय दिया है, जो भी उन्होंने बात कही है व्यक्तित्व भिन्नता के बारे में। आगे देखते हैं, इनका कहना था कि कोई भी बालक कोई भी बालक कक्षा में एक समान नहीं हो सकता। कोई सामान्य बुद्धि का होगा तो कोई प्रतिभाशाली बुद्धि का। यानी कि क्लास में बहुत सारे बच्चे होते हैं तो कोई भी बालक एक समान नहीं हो सकता है। कोई बालक जल्दी सीखेगा, कोई बालक देर से सीखेगा। यानी कि कोई बालक प्रतिभाशाली होगा और कोई बालक सामान्य बुद्धि का होगा। सामान्य बुद्धि का बालक धीरे धीरे सीखेगा, जबकि प्रतिभा वाली प्रतिभाशाली बालक जल्दी सीख लेगा। अतः कक्षा में अध्यापक को व्यक्तिगत भिन्नता को ध्यान में रखकर ही शिक्षण कार्य करना करना और कराना चाहिए। स्किनर के अनुसार स्किनर के अनुसार क्या है? व्यक्तिगत भिन्नताओं से हमारा तात्पर्य व्यक्तित्व के उन पहलुओं से है जिनका मापन एवं मूल्यांकन किया जा सकता है। ये स्किनर की परिभाषा है व्यक्तिगत व्यक्तिगत भिन्नता के टॉपिक पे कि व्यक्तिगत भिन्नताओं से हमारा तात्पर्य व्यक्तित्व के उन पहलुओं से है जिनका मापन एवं मूल्यांकन किया जा सकता है। टायलर के अनुसार क्या है? शरीर के रूप, रंग, आकार, बुद्धि, रुचि, व्यक्तित्व आदि के आधार पर पाई जाने वाली भिन्नता को व्यक्तिगत भिन्नता कहते हैं। ये हमारी परिभाषा है टायलर के अनुसार। जेम्स ड्राइवर के अनुसार देख लेते हैं। जेम्स ड्राइवर जी क्या कहते हैं? ये भी एक मनोवैज्ञानिक है। इनके अनुसार क्या है परिभाषा? कोई व्यक्ति कोई व्यक्ति अपने समूह के शारीरिक तथा मानसिक गुणों के औसत से जितनी भिन्नता रखता है व्यक्तिगत भिन्नता कहते हैं। यानी कि कोई भी व्यक्ति जो अपने समूह से शारीरिक तथा मानसिक गुणों के औसत में जितनी भी भिन्नता रखता है, जितनी भी उसमें भिन्नता आती है, उसको व्यक्तिगत भिन्नता कहते हैं। आगे देखते हैं हम व्यक्ति व्यक्तिगत भिन्नताओं के कारण, क्या क्या कारण हो सकते हैं व्यक्तिगत भिन्नता के। आइए चलो देखते हैं। तो पहला कारण हो सकता है वंशानुक्रम, दूसरा कारण वातावरण, आगे हमारा लिंग भेद भी हो सकता है कारण व्यक्तिगत भिन्नता का, चौथा है हमारा वृद्धि बुद्धि हो सकता है, पांचवा है हमारा जाति प्रजाति एवं देश के आधार पर भी भिन्नता पाई जाती है, छठवां है हमारा परिपक्वता के आधार पर भी भिन्नता पाई जाती है। इसी क्रम में आगे देखते हैं। अब देखते हैं व्यक्तिगत भिन्नताओं का शैक्षिक महत्व। व्यक्तिगत भिन्नताओं का शैक्षिक महत्व, क्या क्या महत्व व्यक्तिगत भिन्नताओं का? पहला है कक्षा का वर्गीकरण करने में, कक्षा के आकार में, पाठ्यक्रम के निर्माण में होता है, गृह कार्य देने में, शिक्षण कार्य करने के लिए एवं निर्देशन में, निर्देशन देने में। ठीक है, आगे हम देखते हैं व्यक्तिगत भिन्नताओं पर आधारित प्रविधियाँ। कौन-कौन सी विधियाँ व्यक्तिगत भिन्नताओं के आधार पर? आइए देखते हैं कौन-कौन सी विधियाँ हैं। पहली विधि है हमारी डाल्टन प्रणाली। इसको क्या कहते हैं? मिस हेलेन पार्कहर्स्ट, इन्होंने ये डाल्टन प्रणाली दी है। इस प्रणाली के अंतर्गत हम बालक को कार्य का ठेका दे देते हैं, यानी कि एक ही बार में कार्य करने के लिए उसको दे देते हैं। यानी कक्षा में बालक को दो पाठ याद करने के लिए लगभग एक निश्चित समय दे देते हैं कि आपको यह कार्य कितने दिनों में करना है, यानी कि एक तरह का ठेका दे दिया, मजदूरों वाला काम करवाने लगे बच्चों से। ठीक है, आगे हमारी बेनेटिका प्रणाली, ये हमारी दी है डॉक्टर कार्लटन बॉसवर्थ ने। आइए देखते हैं इसमें क्या कहते हैं ये। इस प्रणाली में हम पाठ्यक्रम को टुकड़ों में तोड़ देते हैं, अतः बालक एक पाठ को तैयार करने के बाद ही दूसरे पाठ को तैयार करता है। यानी कि इसमें हम जो हमारा पाठ्यक्रम होता है उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं। पहले बच्चा एक पाठ याद करके लाएगा, उसके बाद ही अगला पाठ तैयार करेगा। तीसरी है हमारी अवक्रमित अनुदेशन प्रणाली, ये हमारी दी है बी एफ स्किनर जी ने, जो बहुत ही बड़े मनोवैज्ञानिक हैं। आइए ये क्या कहते हैं देखते हैं। इस प्रणाली में पाठ को यूनिट में तोड़कर पाठ को प्रोग्रामों में तोड़ दिया जाता है। प्रोग्राम कई भागों में हो सकता है। यह प्रणाली अधिगम के सिद्धांत क्रिया प्रसूत अनुबंधन पर कार्य करती है। किस प्रकार करती है? क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत पर कार्य करती है। आगे हम देखते हैं किंडरगार्टन प्रणाली, ये हमारी दी है फ्रोबेल ने। ये काफ़ी बार पूछी भी जा चुकी है, टेट में, सी टेट में ये काफ़ी बार बहुत सारे एग्जामों में पूछी जा चुकी है। जितने भी टीचिंग एग्जाम हैं उनके लिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो आइए देखते हैं।
किंडरगार्टन प्रणाली ये दी है हमारी फ्रोबेल ने। जन्म, इनका जन्म हुआ था 21 अप्रैल सत्रह सौ बयासी ईस्वी में जर्मनी में। ये जर्मनी के वैज्ञानिक थे। इस प्रणाली में फ्रोबेल शिक्षक को माली, यानी कि इस प्रणाली में फ्रोबेल जो है वो शिक्षक को क्या बता रहे हैं? माली बता रहे हैं, तथा बालक को एक नन्हा पौधा बताते हैं। जो जो शिशु होता है, जो बालक होता है, जो शिक्षा ग्रहण करने आ रहा है, उसको वो क्या बता रहे हैं? बालक बता रहे हैं, और शिक्षक को क्या बता रहे हैं? एक माली बता रहे हैं। इस प्रणाली में बालवाड़ी प्रणाली, इस प्रणाली को बालवाड़ी प्रणाली भी कहते हैं। इस प्रणाली में बालक को उपहारों के माध्यम से शिक्षा देते हैं, यानी कि उपहारों का प्रलोभन देकर बच्चे को शिक्षा में रुचि पैदा की जाती है। इसी क्रम में आगे हमारी प्रणाली है मांटेसरी प्रणाली। इस प्रणाली को दिया है हमारी डॉक्टर मारिया मांटेसरी ने। ये इटली की मनोवैज्ञानिक थी। तो आइए देखते हैं ये क्या कहती हैं। इस प्रणाली के अंतर्गत छोटे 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 बच्चों में मंदबुद्धि बालकों के लिए होता है। ये प्रणाली किन बच्चों के लिए? जो मंदबुद्धि बालक हैं उन बच्चों के लिए है ये। यह प्रणाली मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के अनुसार होती है। इनमें व्यवहारिक शिक्षा खेल खेल में, खेल खेल के माध्यम से आज शिक्षा दी जाती है, यानी कि खेल खेल में इसमें शिक्षा दी जाती है। जो मारिया मांटेसरी जी हैं ये इटली की मनोवैज्ञानिक थी और ये इन्होंने मंदबुद्धि बालक जो बच्चे धीरे धीरे सीखते हैं तो उनके लिए ये व्यवहारिक शिक्षा का कार्य करती हैं और ये इन्होंने ऐसी प्रणाली दी है जो खेल के माध्यम से बच्चों को शिक्षा दी जाती है। आगे है हमारी अन्वेषण प्रणाली। ये है हमारी ह्यूरिस्टिक प्रणाली भी कहते हैं। ये हमारी दी है एच ई आर्मस्ट्रॉन्ग ने, यानी कि नील आर नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने दी है। ह्यूरिस्टिक लैटिन भाषा के ह्यूरिस्ट ह्यूरिस्टिको शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है मैंने खोज लिया। जिसका अर्थ होता है क्या होता है? मैंने खोज लिया। इस प्रणाली में बालक समस्या का समाधान करता है, इसलिए इस प्रणाली को खोज प्रणाली भी कहते हैं। तो हम कह सकते हैं कि खोज प्रणाली का जनक किसे कहा जाएगा? आर्मस्ट्रॉन्ग को कहा जाएगा। ये प्रणाली विज्ञान विषय के लिए अति महत्वपूर्ण होती है। किस विषय के लिए महत्वपूर्ण होती है? विज्ञान विषय के लिए। आगे देखते हैं हम बेसिक शिक्षा प्रणाली, ये हमारी दी थी महात्मा गांधी ने, जो राष्ट्रपिता कहलाते हैं हमारे देश के, उन्होंने ये प्रणाली दी थी। क्या प्रणाली दी थी? बेसिक शिक्षा प्रणाली। आइए देखते हैं गांधी जी क्या कहते हैं। एक मुख्य विषय के रूप में हस्तशिल्प कलाओं पर आधारित ज्ञान दिया जाएगा, यानी कि बच्चे को क्या दिया जाएगा? हस्तशिल्प कलाओं का ज्ञान दिया जाएगा। निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराई जाएगी तथा बालक के सर्वांगीण विकास पर बल दिया गया तथा शिक्षण का माध्यम मातृभाषा होगा। यानी कि बच्चा का जो शिक्षण का माध्यम होगा ना तो वो ऐसा होगा कि जो बच्चे की समझ में ना आए, जो उसका माध्यम होगा वो कैसा होगा? मातृ मातृभाषा में, जो बच्चे की मातृभाषा होगी उसी माध्यम में उसको शिक्षण दिया जाएगा। और किसका शिक्षण दिया जाएगा? हस्तशिल्प कलाओं का। इस प्रणाली को बुनियादी शिक्षा प्रणाली भी कहते हैं तथा वर्धा शिक्षा प्रणाली भी कहते हैं। इसी क्रम में आगे देखते हैं हम योजना प्रणाली। योजना प्रणाली को हम प्रोजेक्ट प्रणाली भी कहते हैं। ये हमारी दी थी किलपैट्रिक ने, किलपैट्रिक ने दी थी ये हमारी प्रणाली। ये भी एक मनोवैज्ञानिक थे। ये क्या कहते हैं? इस प्रणाली में बालक को प्रोजेक्ट कार्य दिया जाता है, जैसे मिट्टी के बर्तन बनाना, गुड़िया इत्यादि बनाना। चलिए इसी क्रम में आगे चलते हैं। आगे हम देखते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो आइए देखते हैं। जीन पियाजे का जन्म हुआ था 9 अगस्त अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। स्थान क्या था? स्विट्जरलैंड में। जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास की दो प्रमुख विशेषताएं हैं। पहली क्या है? संगठन, और दूसरा क्या है? अनुकूलन। संगठन नवीन ज्ञान को एक सार्थक पैटर्न में व्यवस्थित करने की प्रक्रिया संगठन कहलाता है। संगठन की परिभाषा क्या है? कि नवीन ज्ञान को एक सार्थक पैटर्न में व्यवस्थित करने की प्रक्रिया संगठन कहलाता है। इसी क्रम में अनुकूलन की परिभाषा क्या है? अनुकूलन की परिभाषा देख लेते हैं। कभी-कभी जब व्यक्ति कोई नवीन ज्ञान आता है तो व्यक्ति संगठन करने में असफल हो जाता है, तब अनुकूलन की प्रक्रिया शुरू होती है। ठीक है, आगे देखते हैं। संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएँ होती हैं। कितनी अवस्थाएँ होती हैं? चार अवस्थाएँ होती हैं। कौन-कौन सी होती हैं? आइए देखते हैं। पहली है हमारी संवेदी गामक अवस्था।
ये होती है हमारी जन्म से दो वर्ष की। जो संवेदीगामक अवस्था होती है वो जन्म से दो वर्ष की अवस्था होती है। दूसरी है हमारी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ये हमारी होती है दो वर्ष से सात वर्ष के बीच की अवस्था, इसको हम कहते हैं पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। ये अवस्थाएँ पूछ ली जाती हैं कि संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएँ कौन-कौन सी हैं, तो इनको सही क्रम में लगाना होता है। या आपने डी एल एड या बी टी सी जो भी किया होगा उसमें जरूर आपने पढ़ा होगा। आगे है हमारा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ये हमारी अवस्था होती है सात वर्ष से ग्यारह वर्ष। आगे है हमारी औपचारिक अमूर्त संक्रिया अवस्था, ये अवस्था होती है हमारी ग्यारह वर्ष से पंद्रह वर्ष के बीच की। ठीक है, तो आइए देखते हैं इन सभी अवस्थाओं के आगे व्याख्या देखते हैं, गहराई से अंदर अध्ययन करेंगे इन अवस्थाओं का। चलिए, पहली है हमारी संवेदीगामक अवस्था, जो जन्म से दो वर्ष के बीच की होती है। तो आइए देखते हैं क्या-क्या टॉपिक है इसका। पहला है हमारा जन्म से दो वर्ष का बालक किसी वस्तु को पकड़ना, देखना, चूसना, दांतों से काटना आदि क्रियाएँ करता है। जो जन्म से दो वर्ष का बच्चा होगा वो ये सारे क्रियाकलाप करेगा, वस्तु को अपने पकड़ना, हाथों में पकड़ना चाहेगा, देखना चाहेगा, और वो सीधा हाथ में लेके मुंह की तरफ ले जाता है और उसको दांत से काटना चालू करता है। या तो उसके दांत होंगे तो वो दांत से काटना चालू कर देगा। दूसरा है हमारा प्रकाश तथा आवाज़ के प्रति प्रतिक्रिया देना शुरू करता है। जब भी कहीं से आवाज़ आएगी या कोई भी आवाज़ लगाएगा तो वो क्या करेगा, उसकी तरफ प्रतिक्रिया देगा। तीसरा है हमारा असहाय जीवधारी से गतिशील अर्धवासी तथा चतुर व्यक्ति बनने का प्रयास करता है। इस अवस्था में, इस अवस्था का बालक प्रयास एवं त्रुटि के आधार पर परिस्थितियों को समझने का प्रयास करता है, यानी कि प्रयास करता है और गलतियां भी करता है और उसी के द्वारा वह सीखता जाता है। वस्तु वस्तु स्थायित्व का गुण विकसित हो जाता है। ये प्रक्रिया करते हुए उसमें क्या हो जाता है, वस्तु स्थायित्व का गुण विकसित हो जाता है, यानी कि वो वस्तुओं को समझने लगता है। आगे हम दूसरी अवस्था देखते हैं। दूसरी अवस्था है हमारी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। ये अवस्था होती है दो वर्ष से सात वर्ष के बीच की। तो आइए देखते हैं इस वर्ष, इस अवस्था में क्या-क्या होता है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की सबसे मुख्य विशेषता भाषा विकास है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था के दो भाग हैं, पहला है पूर्व प्रत्यात्मक काल और दूसरा है हमारा अंत प्रज्ञा काल। पूर्व प्रत्यात्मक काल होता है दो वर्ष से चार वर्ष के बीच का, और अंत काल, अंत प्रज्ञा काल होता है चार वर्ष से सात वर्ष के बीच का। आइए पूर्व प्रत्यात्मक काल को देखते हैं।
क्या कहता है पूर्व प्रत्यात्मक काल? इसका पहला है भाषा का विकास, यानी कि दो वर्ष से चार वर्ष के बीच में बच्चे में भाषा का विकास होता है। दो दो वर्ष से चार वर्ष की अवस्था का बालक क्यों, कब, कैसे, कहाँ आदि शब्दों को के उत्तर खोजने का प्रयास करता है, यानी कि वह काफ़ी प्रश्न पूछने लगता है, अपने घर वालों से काफ़ी प्रश्न पूछता है कि क्यों हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ, इस तरह के प्रश्न करता है। इसलिए जीन पियाजे ने इस अवस्था को खोज की अवस्था भी कहा है। तीसरा ऑप्शन है बड़ों का अनुकरण करने की प्रवृत्ति पाई जाती है, यानी कि बड़ों का अनुकरण करता है बच्चा, जैसे बड़े लोग करते हैं वैसे ही बच्चा भी करता है। अगर बड़े बड़े लोग कुछ कार्य कर रहे हैं तो वह भी उन्हीं की तरह कार्य करने की अनुकूलन, अनुकरण यानी कि उन्हीं का अनुकरण करता है, उन्हीं की तरह कार्य करना चाहता है। आगे है हमारा अंतःप्रज्ञ काल। अंतःप्रज्ञ काल होता है हमारा चार वर्ष से सात वर्ष के बीच का। इस अवस्था में, इस अवस्था का बालक जैसे ही किसी वस्तु को देखता सुनता है उसको मस्तिष्क द्वारा तुरंत ही स्वीकार कर लेता है, यानी कि जैसे ही जो वस्तु देखी या सुनी उसी बात को मान लेता है। उसमें संरक्षण का सिद्धांत, किसी वस्तु की मात्रा, किसी वस्तु की मात्रा पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, चाहे वस्तु के आकार में परिवर्तन कर दें या छोटे-छोटे खंडों में विभाजित कर दें। संरक्षण का सिद्धांत के लिए बालक के अंदर दो पूर्व योग्यताएं विकसित होनी चाहिए। पहली कौन सी? विलोमनीयता की और दूसरी तार्किक गुणवत्ता की। इसी क्रम में आगे चलते हैं।